नमस्कार मैं अतीक खान आप देख रहे हैं ता लीडर हिंदी भारत की तीनों सेनाओं के प्रमुप जनरल बेपिन रावत और उनकी पतनी मदुलिका रावत समेथ 12 सैनिकों की शहादत पर पूरा देश गमगीन है देश उनकी शहादत को नमन कर रहा है बदबार को तमिलाडू के कुनूर में हेलिकाप्टर क्रेश हो गया था जिसमें CDS के साथ दूसरे सैनिक सबार थे गुरुबार को रक्षा मंतरी राजनाज सिंग ने इस मामले पर संसब में बयान दिया है देखे रे राजनाज सिंग ने घटना को लेकर क्या कहा आज बड़े दुख और भारी मन से मैं 8 दिसमबर 2021 की दोपर में हुई मलेट्री हेलिकाप्टर जिसमें भारत के प्रथम चीफ आप डिफेंस स्टाफ जन्रल बिपन रावत उनकी धर्ण पतनी केम बारह अन्य सवार थे कि दुरगटना के दुरभागे पूर समाचार से रवबत कराने के लिए आप सभी के भी ख़ड़ा हुआ अज्यक्ट मोद है जन्रल बिफिन रावत डिफेंस सर्विसेज स्टाफ काले वेलिंग्टन के इस्टुडेंट आपसर से इंटरेक्ट करने के लिए अपने एक सिडूल विजित पर थे एरफोर्स के यमाई 17 V5 हेलिकाप्टर ने कल 11 बज़ कल 49 मिनट पर सुलूर एरवेस से अपनी उडान भरी जिसे 12 बज़ कर 15 मिनट पर वेलिंग्टन में लैंड करना था सुलूर एरवेस के एरट्रैफिक कंट्रोल ने लगभग 12 बज़ कर 8 मिनट पर हेलिकाप्टर से अपना कांटेक्ट खो दिया बाद में कुनूर के पास जंगल में कुछ अस्थानी लोगों ने आग लगी हुई देखी जब वे भाग कर उस अस्थान पर पहुँचे तो उन्होंने मिलिट्री हेलिकाप्टर के आउसेस को आग की लग्टों से घिरा हुआ देखा अस्थानी प्रसासन से एक बचाओ दल उस जगह पर पहुँचा उन्होंने क्रैस्ट साइट से सर्वाइवर्स को रिकवर करने का भी रियास किया उस आउसेस से जितने भी लोगों को निकाला जा सका उन सब को यथा सिग्र वेलिंग्टन के मिलिट्री हास्पीटल पहुँचा आया गया प्राप्ट जानकारी के अंशार उस हेलिकाप्टर में सबार कुल 14 लोगों में से 13 लोगों की मिर्ट्टी हो गई जिन लोगों की दुर्भागे कुण मौते हुई उनमें चीफ आप डिफेंस स्टाफ, इनकी धर्म पत्नी स्रिमती वधुलिका रावत, उनके रक्षा सलाहकार ब्रिगेडियर लख्विंदर सिंग लेड़र, स्टाफ आपसर लेटनें करनल हरजिंदर सिंग और एरफोर्स हेलिकाप्टर क्रिव समेच आड़ फोर्सेस के नौ अन्यलोग सामिल हैं उनके नाम हैं विंग कमांडर प्रिख्वी सिंग चोहान, स्क्वैडरन लीडर कुलदीप सिंग, जुनियर वारंट आपसर राना प्रतापदाश, जुनियर वारंट आपसर अरकल प्रदीप, और हविलदार सत्पाल राय, नायक गुरशेवक सिंग, नायक जितंदर कुमार और लैंस नायक विवेक कुमार, लैंस नायक बीस आई तेजा, सभी पार्थिव सरीर को इंडियन एर फोर्स प्लेन से दिल्ली लाया जाएगा, ग्रुप कैप्टन वरुन सिंग, वेलिंग्टन के मिलिट्री हास्पिटल में लाइफ सपोर्ट पर हैं, और उन्हें बचाने के हर संभो प्रयास किये जा रहे हैं, एर चीफ मार्शल त्री वियर चौधरी को घटना अस्थल पर दुर्गटना की सूचना प्राप्त होने पर कल ही भेज़ दिया गया है, उन्होंने घटना अस्थल यो वेलिंग्टन हास्पिटल जाकर इस्थित का जायजा लिया, इस दुर्गटना के संबंध में, इंडियन एर फोर्स द्वारा, एर मारसल मानवेंदर सिंग की अध्यक्ष्टा में एक ट्राई सर्विस इंक्वाईरी के आदेश दे दिये गये हैं, इंक्वाईरी टीम के आफसर कल ही वेलिंग्टन पहुँचकर अपना कारिक रारंब कर दि किया जाएगा, अध्यक्ष्म हो रहे, मैं देश की ओर से सभी दिवंगत लोगों को प्रधांजलिया रिपित करता हूं और उनके परिवार जनों के प्रति संबेदना भी व्यक्त करता हूं